आप सभी लोग देखते होंगे कि जब भी हमारे किसी राज्य में आपके विधानसभा चुनाव होते हैं या फिर आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी लोकसभा चुनाव होते हैं तो उस समय ईवीएम पर, यानी कि कहने का मतलब मेरा है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर सवाल खड़े होते रहते हैं। और आप देखिए कई लोग कहते रहते हैं कि ईवीएम में धांधलेबाजी होती रहती है। और एक बात आप लोगों को और बता देता हूं कि देखिए अभी जो सत्ता पक्ष है वो भी एक समय आप देखिए कि ईवीएम पर सवाल खड़े करता था, और आप देखिए कि आज जो विपक्ष में बैठे लोग हैं वो भी ईवीएम पर सवाल खड़े कर रहे हैं। और कई विद्वानों की अगर हम लोग बात माने तो उनका भी मानना है कि कोई भी मशीन बनती है तो उसमें छेड़छाड़ की जा सकती है। वो कहते हैं ना कि कोई ताला बनता है तो चोर उसकी चाबी बना ही लेते हैं, कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेते हैं। लेकिन अगर हम लोग चुनाव आयोग की माने तो आप देखिए चुनाव आयोग का कहना है और कई विद्वानों का भी कहना है कि देखिए ईवीएम किसी भी ब्लूटूथ या वाईफाई से कनेक्टिविटी नहीं रखती है और इसीलिए आप देखिए कि इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। और मेरा ऐसा मानना है देखिए कि अगर ईवीएम पर से हमारे देश के मतदाताओं को अगर भरोसा उठ गया तो देखिए लोकतंत्र का मतलब ही खत्म हो जाएगा, लोगों के तंत्र का मतलब ही खत्म हो जाएगा। आप देखिए कि हम लोग अगर लोगों के मन में ये सवाल चला गया, लोगों के मन में ये चला गया कि सत्ता पक्ष ईवीएम में गड़बड़ी करके सरकारें बनाती है, तो वो वोट डालने भी नहीं जाएगा। वो सोचने लगेगा कि हम किसी भी को भी वोट देकर आएंगे और हमारे वोट को परिवर्तित करके किसी और पार्टी को स्थानांतरित कर लिया जाएगा। और पहले आप लोगों ने देखा होगा बैलट पेपर पर आपने देखा होगा वोट डलते थे। कई क्षेत्रों में अभी भी आप लोग सरपंची के चुनाव देखते होंगे तो बैलट पेपर पर आप लोगों ने देखा होगा, आपके स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा बैलट पेपर आप लोगों को। तो इस तरह के बैलट पेपर हुआ करते थे, पहले चलते थे। फिर आप देखिए कि आप देखेंगे तकनीक में सुधार हुआ, तकनीक में सुधार हुआ तो फिर आप देखेंगे ईवीएम आई, क्या आई? ईवीएम आई, जिसे आप लोग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कहते हैं। फिर आप देखिए और विकास हुआ तकनीक का, तो आप देखेंगे कि आप लोगों को इस तरह का VVPAT भी आया, यानी कि आप लोग यहां वोट डालेंगे और यहां पर्ची के जरिए आप लोग देख सकेंगे कि आपका वोट सही जिसे आप लोगों ने डाला है उसी को गया है, कहीं ईवीएम में कोई गड़बड़ी तो नहीं है कि आप वोट किसी और को डाल रहे हैं, बटन किसी और का दबा रहे हैं और वोट किसी और को जा रहा है।
तो इस तरह की व्यवस्था की गई है। समझ रहे हैं कि मतदाताओं को एक तरह से भरोसा बना रहे हैं, क्योंकि क्योंकि आप देखिए आपके मत ही जरूरी है लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए। अगर लोग वोट डालने ही ना जाए तो आप देखिए लोकतंत्र का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। लोगों की अगर वोट की कोई कदर ही नहीं रहेगी तो आप समझिए कि खत्म हो सकती है व्यवस्था। तो ये आप लोगों को इसका अगर वीवीपीएटी की बात करें तो इसे आप लोग voter verified paper audit audit और ट्रायल के नाम से जानते हैं, ट्रायल, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। कई बार क्या होता है क्वेश्चंस पूछ लेता है फुल फॉर्म के रूप में भी। आखिर क्यों जरूरत पड़ी थी, हम लोग बात करें अगर तो देखिए स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव किसी भी देश के लोकतांत्रिक मूल्यों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। अगर आप देखिए कि स्वतंत्र और निष्पक्ष तरीके से अगर चुनाव नहीं होते तो चुनाव का कोई मतलब ही नहीं रहेगा, उस देश में लोकतंत्र का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। और आप भी जानते हैं कि हमारे देश में जो लोकतंत्र का सूचकांक आता है उसमें हमारी स्थिति बहुत बुरी है। और इसमें निष्पक्ष, सटीक और पारदर्शी निर्वाचन प्रक्रिया में ऐसे परिणाम शामिल हैं जिनकी पुष्टि स्वतंत्र रूप से की जा सकती है। परंपरागत मतदान प्रणाली यानी कि बैलट पेपर इन लक्ष्यों में से अधिकांश को पूरा करती है, लेकिन फर्जी मतदान तथा मतदान केंद्रों पर कब्जा जैसे दोषपूर्ण व्यवहार निर्वाची लोकतंत्र के लिए गंभीर खतरे हैं। निर्वाचन आयोग स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए निर्वाचन प्रक्रिया में सुधार के प्रयास निरंतर करता रहा है। और इसी कड़ी में जब लगभग आप देखिए सभी दलों ने सहमति बनी और बाद में बाद में ईवीएम पर आकर रुकी तो सार्वजनिक क्षेत्रों दो प्रतिष्ठानों भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेंगलोर और electronics corporation of India limited Hyderabad के सहयोग से निर्वाचन आयोग ने ईवीएम की खोज और डिजाइन की। और आप देखिए कि हमारे देश में स्वतंत्र निष्पक्ष संस्था है चुनाव आयोग, जो आप देखते हैं कि चुनाव की देखरेख करता है। और आप देखिए राष्ट्रीय स्तर का जो चुनाव आयोग है, ये आपके लोकसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राज्यसभा हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, इन सभी चुनाव की देखभाल करता है। लेकिन जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं उनके लिए हर राज्य में अपना चुनाव आयोग होता है, जो आप देखते हैं सरपंची का चुनाव करवाता है, जनपद का, जिला पंचायत का, आप समझ रहे हैं, जिला पंचायत सदस्य और नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम। तो ये बात है। एक बात और आपको बता दूं कि इसलिए भी इस पर सवाल खड़े होते रहते हैं कि आप देखिए कि एक तरह से न्यूजीलैंड, नीदरलैंड, जर्मनी, जो आप देखिए आधुनिकता से एक तरह से भरे हुए, आधुनिक तकनीक, बेहतर तकनीक है उन देशों के पास, उन देशों ने भी इस पर प्रतिबंध लगा दिया है, ईवीएम पर प्रतिबंध लगा दिया है। जैसे आपको बता दूं कि नीदरलैंड है, सबसे पुराना है जो ईवीएम का उपयोग करता था, इसने 2006 में अपने देश में ईवीएम को प्रतिबंधित कर दिया था। आप देखिए 2009 में जर्मनी की एक सर्वोच्च न्यायालय ने ईवीएम को गैर संवैधानिक घोषित कर दिया था।
तो इसलिए भी आप देखिए इस पर सवाल उठते रहते हैं। लेकिन बैलट पेपर पर चुनाव करवाने का मतलब होता है कि एक लंबी प्रक्रिया, आप देखिए उनकी गिनती होनी चाहिए। और आप देखिए अभी एक दिन में ही रिजल्ट आपका घोषित होकर आपके सामने आ जाता है। और बैलट पेपर पर चुनाव होता था तो आप देखिए कि कई दिन लग जाते थे, उस गिनती होती रहती थी। और आप देखिए ये बैलट पेपर बॉक्स लुट जाते थे, फर्जी मतदान किया जाता था। इसीलिए आप देखिए तकनीक का उपयोग किया गया। अगर भारत में अगर हम लोग ईवीएम के क्रमिक विकास की बात करें तो ईवीएम का पहली बार इस्तेमाल मई उन्नीस सौ बयासी में केरल के परूर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के 50 मतदान केंद्रों पर हुआ था। ये उन्नीस सौ बयासी की बात है। और आपको बता दूं, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग इन पॉइंटों को भी याद रखिएगा। उन्नीस सौ तिरासी के बाद इन मशीनों का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया गया कि चुनाव में वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल को वैधानिक रूप से दिए गए दिए जाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय की आदेश जारी हुआ था। तो पहली बार उन्नीस सौ बयासी में मई में केरल के परूर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के 50 मतदान केंद्रों पर किया गया था। फिर आप देखेंगे दिसंबर उन्नीस सौ अठासी में संसद ने इस कानून में संशोधन किया और जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की नई धारा में नई धारी धारा इकसठ ए जोड़ी गई, जो आयोग को वोटिंग मशीन के इस्तेमाल का अधिकार देती है। और यह संशोधित प्रावधान 15 मार्च उन्नीस सौ नवासी से प्रावधान में प्रभावी हुआ। तो इन पॉइंटों को, इन डेटों को भी आप लोग इन धाराओं को भी याद रख सकते हैं। केंद्र सरकार द्वारा फरवरी 1990 में अनेक मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों के प्रतिनिधियों निधियों वाली चुनाव सुधार समिति बनाई गई और भारत सरकार ने ईवीएम के इस्तेमाल संबंधी विषय विचार के लिए चुनाव सुधार समिति को भेजा था। फिर आप देखेंगे चौबीस चौबीस मार्च उन्नीस सौ बानवे को विधि तथा न्याय मंत्रालय ने भारत के निर्वाचन कानून निर्वाचन कानून में आवश्यक संशोधन की अधिसूचना जारी की थी। ये चौबीस चौबीस मार्च उन्नीस सौ बानवे की बात है। फिर आप देखेंगे निर्वाचन आयोग ने, हमारे इलेक्शन कमीशन ने चुनाव में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों को वास्तविक इस्तेमाल के लिए स्वीकार करने से पहले उनके मूल्यांकन के लिए समय समय पर तकनीक की विशेषज्ञ समितियों का गठन किया। और नवंबर उन्नीस सौ अठानवे के बाद से आम चुनाव, उपचुनाव में प्रत्येक संसदीय और विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में ईवीएम का इस्तेमाल किया जा रहा है। और भारत 2004 के आम लोक आम चुनाव में देश के सभी मतदान केंद्रों पर दस दशमलव पचहत्तर लाख ईवीएम के इस्तेमाल के साथ ई लोकतंत्र में परिवर्तित हो गया। तब से सभी चुनाव में ईवीएम का इस्तेमाल हो रहा है। और याद रखिए कि पहली बार भारत में 2004 में कि जो आम चुनाव होते देश भर के सभी मतदान केंद्रों पर ईवीएम का इस्तेमाल किया गया था। अब बात आती है ईवीएम की विशेषताओं की। अगर हम लोग ईवीएम की विशेषताओं की बात करें तो इसमें सबसे बड़ी विशेषता यही कि यह छेड़छाड़ मुक्त और संचालन में सरल है ईवीएम। और मजे की बात यह है कि इसमें किसी विशेषज्ञता पर सवाल खड़े और इसी विशेषता पर सवाल खड़े किए जाते हैं। नियंत्रण इकाई के कामों को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम को एक बार प्रोग्राम बनाने योग्य आधार पर माइक्रोचिप में नष्ट कर दिया जाता है। नष्ट होने के बाद इसे पढ़ा नहीं जा सकता है और इसकी कॉपी नहीं हो सकती है, कोई बदलाव नहीं हो सकता है। और इसीलिए आप देखिए कि इसे एक तरह से विश्वसनीय माना जाता है। लेकिन आप देखिए कि जब हमारे चुनाव आयोग ने लोगों से कहा, जो लोग ईवीएम पर सवाल उठा रहे थे कि आइए आप इसमें तकनीक जो भी बदलाव करके आप लोग देखिए, कमी निकाल के देखिए, हम बदलाव करेंगे, लेकिन उस समय आप देखिए कोई नहीं गया था उस समय। समझ रहे हैं आप लोग? ईवीएम मशीन अवैध मतों की संभावना कम होती है ईवीएम मशीन में, और गणना प्रक्रिया तेजी से होती है, मुद्रण लागत कम घटाती है। यानी कि बैलट पेपर जब यूज होते थे तो आप समझिए कि सबसे कम तो सोचिए आप लोग मत, अवैध मत डलते रहते थे, यानी कि फर्जी वोट डलते रहते थे। और आपने देखा होगा कि जिस क्षेत्र में अभी भी बैलट पेपर का उपयोग होता है, जबरदस्ती आपने देखा होगा लूट लिए जाते हैं बूथ, और गणना प्रक्रिया बहुत लंबी चलती थी। आप देखिए कि पेपर एक एक गिनना पड़ता था और पैसा भी खर्च बहुत होता था। आप सभी जानते हैं पेड़ काट के आपके पेपर बनाए जाते हैं। लेकिन इसमें तीनों का समाधान निकला कि बहुत जल्दी आप देखिए मतों की संभावना, अवैध मत डलने की संभावना कम रहती है और तेजी से इसकी गणना हो जाती है। एक ही बटन दबाना है ना आप लोगों को, और कम लागत, एक बार आप देखिए कि एक इसमें कम लागत पड़ती है। और ईवीएम मशीन का इस्तेमाल बिना बिजली के भी किया जा सकता है क्योंकि मशीन बैटरी से चलती है, यानी कि इसमें बिजली की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। यदि उम्मीदवारों की संख्या चौंसठ से अधिक नहीं होती तो ईवीएम में के इस्तेमाल से चुनाव कराए जा सकते हैं। और ईवीएम, एक ईवीएम मशीन अधिकतम 3840 वोट दर्ज कर सकती है। इन संख्याओं को भी आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि कई बार आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछ लेता है। और ईवीएम सुरक्षा का मुद्दा अगर छेड़छाड़ संभव नहीं है, क्यों संभव नहीं है, अगर इस पर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि ईवीएम को लेकर कुछ सवाल समय समय पर चर, समय चर्चा में बने रहते हैं और इनके जवाब निर्वाचन आयोग बार बार कहता रहा है कि ईवीएम और उनसे संबंधित प्रणालियाँ सुदृढ़ और सुरक्षित और छेड़छाड़ी मुक्त हैं, यानी कि इसमें कोई छेड़छाड़ी नहीं की जा सकती है। लेकिन आप देखिए कई विद्वान ऐसे हैं, कई राजनीतिक पार्टियाँ ऐसी हैं जो इस तरह के सवाल उठाती रहती हैं। टेम्परिंग या छेड़छाड़ी का अर्थ है कि कंट्रोल यूनिट की मौजूदा माइक्रोचिप पर लिखित सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में बदलाव करना या सीयू में नई माइक्रोचिप इंसर्ट करके दुर्भाव, दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर प्रोग्राम शुरू करना और बैलेट यूनिट में प्रेस की जाने वाली ऐसी कीज बनाना जो कंट्रोल यूनिट में दर्ज परिणाम को प्रभावित करने की क्षमता रखती हो, यानी कि आपने जो आप देखिए जिसे आप लोगों ने वोट दिया है उसे बदलने की क्षमता रखती हो। ठीक है, ईवीएम कंप्यूटर नियंत्रित नहीं होती है। ये ईवीएम जो आप लोग देखते हैं ना, ये कंप्यूटर से नियंत्रित नहीं होती है, बल्कि एक स्वतंत्र मशीन है और इंटरनेट या फिर किसी अन्य नेटवर्क के साथ कभी भी कनेक्ट नहीं होती है। अतः किसी रिमोट डिवाइस के जरिए इन्हें हैक करने की कोई गुंजाइश इसमें नहीं है। अगर आप सोचिए ब्लूटूथ या आप देखिए वाईफाई के जरिए कनेक्टिविटी रखता होता तो इसमें एक तरह से आप देखिए इसे हैक करने की गुंजाइश उसमें होती, हैक किया जा सकता था। ईवीएम में वायरलेस या किसी बाहरी हार्डवेयर पोर्ट के लिए किसी अन्य गैर ईवीएम एक्सेसरी के साथ कनेक्शन के लिए जरिए कोई फ्रिक्वेंसी रिसीवर या डेटा के लिए डिकोडर नहीं होते हैं। और हार्डवेयर पोर्ट या फिर वायरलेस या वाईफाई या ब्लूटूथ डिवाइस के जरिए किसी प्रकार की टेम्परिंग संभव नहीं है। सॉफ्टवेयर की सुरक्षा के बारे में विनिर्माता के स्तर पर कड़ा सुरक्षा प्रोटोकॉल लागू किया जाता है और ये मशीन 2006 से अलग-अलग वर्षों में विनिर्मित की जा रही है। विनिर्माण के बाद ईवीएम को राज्य और किसी राज्य के भीतर एक से दूसरे जिले में भेजा जाता है और विनिर्माता इस स्थिति में नहीं हो सकते कि वे कई वर्ष पहले यह जान सकें कि कौन सा उम्मीदवार किसी किस निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ेगा और बैलेट यूनिट में उम्मीदवार का क्रम क्या होगा। और आप देखिए कि किसे मालूम है पहले से कि कौन कौन कहाँ से चुनाव लड़ेंगे, आप चुनाव लड़ोगे या नहीं लड़ोगे। और प्रत्येक ईवीएम का एक सीरियल नंबर होता है और निर्वाचन आयोग ईवीएम ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर के इस्तेमाल करके अपने डेटाबेस से यह पता लगा ले सकता है कौन सी मशीन कहाँ पर है और बी अतः विनिर्माण के स्तर पर हेराफेरी की कोई गुंजाइश नहीं होती है। अब आप देखिए कि इस तरह का इसमें सॉफ्टवेयर ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होता है और इसलिए इसको लेकर भी आप देखिए सवाल खड़े होते रहते हैं। ठीक है, कंट्रोल यूनिट का इस्तेमाल करके सक्षम किए गए प्रत्येक बैलेट के लिए केवल एक वैध की प्रेस प्रथम की प्रेस होता है। एक बार वैध की होने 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 पर कंट्रोल यूनिट सीयू या बैलेट यूनिट के बीच कोई गतिरोध तब तक नहीं होता है जब तक कि कंट्रोल यूनिट द्वारा अन्य बैलेट सक्षम बनाने वाली की प्रेस की व्यवस्था नहीं की जाती है। और पुरानी ईवीएम मशीनों को हटाने के लिए निर्वाचन आयोग ने एक मानक प्रचालन प्रक्रिया एसओपी निर्धारित की है और ईवीएम और उसमें चिप को नष्ट करने की प्रक्रिया को विनिर्माताओं की फैक्ट्री के भीतर राज्य निर्वाचन मुख्य निर्वाचन अधिकारी उससे उसके प्रतिनिधि की मौजूदगी में अंजाम दिया जाता है, पुरानी जो चिप होती है। और ईवीएम मशीन को 100% टेम्परेरी मुक्त बनाने के लिए कई अन्य कदमों के अलावा one time programmable OTP micro controllers की कोड्स के डायनामिक कोडिंग, प्रत्येक कीवर्ड्स की प्रेस की तिथि और समय के स्टाम्पिंग, उन्नत इनक्रिप्शन प्रौद्योगिकी, ईवीएम लॉजिस्टिक्स के संचालन के लिए ईवीएम ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर जैसे सर्वाधिक परिष्कृत प्रौद्योगिकियों का उपयोग किया जाता है। नए मॉडल के ईवीएम में टेम्परेचर डिटेक्शन एवं सेल्फ डायग्नोस्टिक्स जैसी अतिरिक्त विशेषताएं भी हैं जो नए नए नई आपकी ईवीएम आ रही हैं। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम कोड दोनों निर्माता कंपनियों द्वारा आंतरिक तरीके से तैयार किया जाता है, उन्हें आउटसोर्स नहीं किया जाता है। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम कोड दोनों निर्माता कंपनियों द्वारा आंतरिक तरीके से तैयार किए जाते हैं, उन्हें आउटसोर्स नहीं किया जाता है। सॉफ्टवेयर ओटी पर ओटीपी पर आधारित होता है, इसके लिए प्रोग्राम को ना तो बदला जा सकता है, न ही इसे री राइट किया जा सकता है। इस प्रकार यह ईवीएम की टेम्परिंग मुक्त बना देता है। अगर कोई ऐसा प्रयास करता भी है तो मशीन निष्क्रिय हो जाती है। और इन्हीं विशेषताओं के कारण आप देखिए, इन्हीं पॉइंटों के कारण कहा जाता है कि आप देखिए कि इसे, इसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता है। कहा जाता है कि ईवीएम में कोई छेड़छाड़ी नहीं की जा सकती है। अब आप देखिए ईवीएम के साथ वीवीपीएटी, यानी कि आप देखिए कि एक पर्ची भी आप लोगों ने सुनी होगी, यानी कि जो मतदाता सत्यापित पेपर ऑडिट ट्रायल होता है, तो ईवीएम से छेड़छाड़ के नियंत्रण लगने वाले आरोपों के चलते हमारे निर्वाचन आयोग ने एक फैसला किया कि भविष्य में होने वाले लोकसभा और जो राज्य विधानसभाओं के चुनाव होते हैं, इसमें वीवीपीएटी यानी कि मतदाता सत्यापित paper audit trail, voter verified paper audit trail VVPAT का इस्तेमाल किया जाएगा। और आप लोगों ने पिक्चर में देखा भी होगा, इसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं। और यहाँ आप लोग देख पाएंगे आप लोगों ने किसे वोट दिया हुआ है। और अब आपके मन में ये भी आ रहा होगा क्या होता है वीवीपीएटी, तो वीवीपीएटी मशीन में ईवीएम के माध्यम से डाले जाने वाले प्रत्येक मत का प्रिंट आउट देती है, जो एक बॉक्स में एकत्रित होते रहते हैं और इनका उपयोग चुनाव से संबंधित किसी भी विवाद का निराकरण करने के लिए किया जा सकता है। और ईवीएम की तरह इसे भी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और electronics corporation of India limited द्वारा डिजाइन किया जाता है। और वीवीपीएटी का सर्वप्रथम प्रयोग 2013 में नागालैंड के निर्वाचन क्षेत्र में किया गया था। तो इस पॉइंट को भी आप लोग नोट कर लीजिए, रख लीजिएगा कि वीवीपीएटी का प्रयोग सर्वप्रथम कब हुआ था, 2013 में जो नागालैंड के निर्वाचन हुए थे, चुनाव हुए थे। और एक बात और आपको बता दूं, देखिए मान लीजिए कि आपको लगता है, किसी को लगता है कि चुनाव में गड़बड़ी हुई है, तो आप देखिए वीवीपीएटी के जरिए वो देख सकता है उन पर्चियों को गिन के कि इसमें बदलाव हुआ है या उसने जो डाला था वोट वही डला हुआ है, ठीक है। तो इसको गिनकर एक तरह से आप इससे भी विश्वसनीयता और बढ़ सकती है। वीवीपीएटी एक एक प्रकार की मशीन है जिसे ईवीएम के साथ जोड़ा जाता है। यह मशीन वोट डालने जाने की पुष्टि करती है और इससे मतदान की पुष्टि की जा सकती है। वीवीपीएटी के साथ प्रिंटर की तरह एक उपकरण इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से जुड़ा होता है और इसमें मतदाता द्वारा उम्मीदवार के नाम का बटन दबाते ही उस उम्मीदवार के नाम और राजनीतिक दल के चिन्ह की पर्ची अगले 10 सेकंड में मशीन से बाहर निकल जाती है। पर्ची एक बार देखने के बाद ईवीएम से जुड़े सुरक्षित बॉक्स में चली जाती है। ईवीएम में लगी स्क्रीन पर यह पर्ची 7 सेकंड तक आपको दिखाई देगी, लेकिन आपको मिलेगी नहीं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। वीवीपीएटी की मदद से प्रत्येक मत से संबंधित जानकारी को प्रिंट करके मशीन में स्टोर कर लिया जाता है और विवाद की स्थिति में इस जानकारी की मदद से इन विवादों का निपटारा भी किया जा सकता है। एक NOTA भी आप लोग देखते थे, NOTA उपयुक्त में कोई नहीं।
People's Union for Civil Liberties मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने मतदाता को निर्वाचन क्षेत्र के सभी उम्मीदवारों के प्रति असंतोष व्यक्त करने तथा नकारात्मक मत देने का अधिकार दिया है। सर्वोच्च न्यायालय के इस निर्णय को लागू करने के लिए निर्वाचन आयोग ने ईवीएम में NOTA बटन जोड़ा है और इस बटन को दबाकर मतदाता यह व्यक्त कर सकता है कि वह किसी भी उम्मीदवार के लिए मत देना नहीं चाहता है। यह व्यवस्था मतदाता को गोपनीय रूप से अपनी इच्छा व्यक्त करने के योग्य बनाती है। यानी कि मतलब मान लीजिए कि आपके क्षेत्र में पाँच कैंडिडेट कोई आप देखिए उम्मीदवार खड़े हुए हैं, आपको उनमें से कोई पसंद नहीं है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि आप लोग NOTA पर बटन दे सकते हैं, दबा सकते हैं, वोट दे सकते हैं कि हमें कोई नहीं है, कोई हमें मतलब इनमें से पसंद नहीं है। लेकिन याद रखिए NOTA पर वोट देने से कोई मतलब नहीं रहता है। ऐसा भी नहीं है कि NOTA पर अधिक वोट पड़ जाए तो NOTA जीत जाए या चुनाव कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो इसलिए इसकी भी आलोचना होती रहती है। भारत में लोकतंत्र की अवधारणा तथा निर्वाचन निर्वाचक कानून की बात करें तो संविधान में लोकतंत्र की अवधारणा निर्वाचन के जरिए संसद तथा राज्य विधानसभाओं में विधान पालिकाओं में जनप्रतिनिधियों को नेतृत्व को मानती है। लोकतंत्र के बने रहने के लिए विधि का शासन आवश्यक है और यह भी आवश्यक है कि देश के उचित शासन के लिए सर्वश्रेष्ठ उपलब्ध व्यक्ति को जनप्रतिनिधि चुना जाए जाना चाहिए और सर्वश्रेष्ठ उपलब्ध व्यक्ति को जनप्रतिनिधि चुनने के लिए स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए और चुनाव ऐसे वातावरण में कराए जाने चाहिए जिसमें मतदाता अपनी स्वतंत्र इच्छा के अनुसार अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके, उस पर कोई प्रेशर ना रहे, वो जैसे चाहे वोट दे सके। और इस तरह स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव लोकतंत्र का आधार होते हैं, लोकतंत्र के लिए जरूरी रहते हैं। भारत ने संसदीय प्रणाली की सरकार की ब्रिटिश वेस्टमिनिस्टर प्रणाली अपनाई। देश में निर्वाचन राष्ट्रपति, निर्वाचक, निर्वाचित उपराष्ट्रपति, निर्वाचक, निर्वाचित संसद, प्रत्येक राज्य के लिए निर्वाचित राज्य विधानमंडल, निर्वाचित नगरपालिकाओं, पंचायतों, अन्य स्थानीय निकाय, इन पदों तथा निकायों के स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए तीन पूर्ण आवश्यकताएं हैं। इन चुनाव को संपन्न करने के लिए एक प्राधिकार जो राजनीतिक और कार्यपालक हस्तक्षेप से मुक्त हो, जिसे आप लोग चुनाव आयोग कहते हैं। ऐसे कानून जो चुनाव संचालन को सशक्त करें और जिनके अनुसार इन चुनाव को कराने के लिए जिम्मेदार प्राधिकार हो, ऐसे एक ऐसी व्यवस्था हो इन चुनाव से संबंधित सभी संदेह और विवादों का समाधान करे। अगर निर्वाचन आयोग की बात होती है, चुनाव की बात होती है, तो निर्वाचन आयोग की बात होना स्वाभाविक हो जाता है। तो संविधान ने स्वतंत्र भारत निर्वाचन आयोग का गठन किया हुआ है। आयोग में भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति तथा संसद और राज्य विधान पालिकाओं के चुनाव के लिए मतदाता सूचियों की तैयारी, चुनाव की देखरेख और निर्देशन, नियंत्रण की शक्ति निहित है। अगर आपसे कुछ बात को अगर पूछे, क्वेश्चंस पूछा जाए कि निर्वा यानी कि भारतीय निर्वाचन आयोग की व्यवस्था किन किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई है, तो याद रखिए 324, ठीक है, Election Commission of India की बात करता है 324।
निर्वाचक कानून की बात करें तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और संसद और राज्य विधान पालिकाओं के चुनाव के लिए कानून बनाने का अधिकार संसद द्वारा किया गया है। ये अनुच्छेद इकहत्तर और तीन सौ सत्ताईस कहता है। और इसी प्रकार नगर पालिकाओं, पंचायतों, अन्य स्थानीय निकायों के चुनाव कराने के लिए स्वतंत्र संवैधानिक प्राधिकार का गठन किया गया है और इनके चुनाव कराने संबंधी कानून राज्य विधान पालिकाएँ बनाती हैं। और अनुच्छेद 243 का और अनुच्छेद 243 जेड ए में, ठीक है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति पद के चुनाव से संबंधित सभी संदेह और विवादों को निपटारा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है, अनुच्छेद इकहत्तर कहता है। और ये क्वेश्चंस कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछ लिया गया है, ठीक है। संसद तथा राज्य विधानसभाओं के चुनाव से संबंधित सभी संदेहों विवादों के को निपटाने का अधिकार संबंध राज्य के उच्च न्यायालय को, इनमें सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने का अधिकार भी दिया जाता है, ठीक है। आर्टिकल 329 में नगरपालिका आदि के चुनाव से संबंधित विवाद के मामले का निर्धारण राज्य सरकारों द्वारा बनाए गए कानून के अनुसार निचली अदालतें करती हैं। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव से संबंधित कानून संसद द्वारा राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति निर्वाचन अधिनियम उन्नीस सौ बावन में बनाए गए हैं और इस अधिनियम की प्रतिपूर्ति राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति निर्वाचन नियम 1974 द्वारा की गई है और इसके आगे सभी पक्षों पर निर्देश निर्वाचन आयोग द्वारा दिए जाते हैं। संसद तथा राज्य विधान पालिकाओं के चुनाव करने संबंधी प्रावधान जनप्रतिनिधि अधिनियम 1950 और जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में निहित हैं। और जनप्रतिनिधि अधिनियम 1950 में मुख्यतः निर्वाचन सूचियों की तैयारी पुनर्निरीक्षण से संबंधित, जबकि चुनाव के वास्तविक संचालन से संबंधित सभी विषय जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के प्रावधान से शासित होते हैं। तो इन पॉइंटों को याद रख सकते हैं। अगर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे होंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। अब आप देखिए कि समय समय पर बैलट पेपर के की बात होती रहती है, मांग होती रहती है, तो इस पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। अगर क्वेश्चंस पूछा जाए तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए। बैलेट उन्नीस सौ बासठ से लेकर सन 2001 तक देश में बैलट पेपर के जरिए चुनाव होते थे। बैलट पेपर कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, वही पर्चे वाले आप देख रहे हैं। और इस दौर में राजनीति में बाहुबल और गुंडागर्दी, चुनावी हिंसा की शुरुआत के साथ ही बूथ कब्जाने, बैलेट बॉक्स में पहले ही बैलट पेपर से भर दिए जाने जैसी घटनाएँ भी सामने आई थी। भारी संख्या में सुरक्षा बलों की मौजूदगी के बाद भी बैलेट बॉक्स लूटे जाते थे और देश के कई राज्यों में इस प्रकार की घटनाएँ बराबर सामने आती थी। और जब बैलेट से मतदान होता था तब बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में यह माना जाता था कि बाहुबल के धनी नहीं, उनके लिए चुनाव जीतना असंभव सा है। यानी कि जिनके पास बाहुबल और धन नहीं है वो लोग चुनाव नहीं जीत सकते हैं, ये माना जाता था। देखिए एक हकीकत बात अभी भी है, आपने देखा होगा कि चुनाव में चुनावी अब अपराधीकरण सुना होगा चुनाव में, वही समझिए आप लोग। पहले क्या होता था कि अपराधी चुनाव जिताते थे नेताओं को, अब अपराधी भी चुनाव अपराधी ही चुनाव लड़ने लगे हैं।
कई बार ऐसा भी देखा जाता था कि बूथ कब्जाने या छापने की वजह से कुछ सीटों पर कुल वोटरों की संख्या से ज्यादा मतदान हो जाता था। ऐसी घटनाओं में न केवल जान माल का नुकसान होता था बल्कि देश के लोकतंत्र का भी उपहास होता था, मजाक उड़ता था। मतदान को आसान और कम समय में और धांधली मुक्त बनाने के लिए ईवीएम का इस्तेमाल शुरू हुआ, जो बेहद सफल रहा। ईवीएम का इस्तेमाल होने से नेता और अपराधियों की साठगांठ लगभग समाप्त हो गई और इसके साथ ही बूथ कैप्चरिंग के लिए अपराधियों को संरक्षण देने का भी अंत हो गया है। चुनाव जीतने के लिए नेता अपराधियों से साठगांठ रखते थे और यही अपराधी बूथ कैप्चरिंग जैसी घटनाओं को अंजाम देते थे और जिसके परिणाम स्वरूप चुनाव के बाद भी अपराधियों पर नेताओं का वरदहस्त बना रहता था और इससे कानून व्यवस्था भी प्रभावित होती थी। और मुझे लगता है कि आप लोगों ने पुरानी मूवियां देखी होंगी तो उसमें साफ इस तरह के प्रभाव आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर देखिए हम लोग पहले आम चुनाव की बात करें, यानी कि कहने का मतलब है पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में होता है। उन्नीस सौ बावन में हुए पहले आम चुनाव में मतदाताओं को उस समय चलने वाले एक रुपए के नोट के आकार वाली पर्ची दी जा गई थी और इस पर्ची पे ना तो उम्मीदवारों का नाम दर्ज होता था ना ही चुनाव चिन्ह। पर्ची पर बैलेट पेपर नंबर और राष्ट्रीय चिन्ह दर्ज रहता था। अब मतदाता अपनी पसंदीदा उम्मीदवार की मतपेटी में अपनी पर्ची डाल देता था और इस मतपेटी के अंदर भी उम्मीदवारों का चुनाव चिन्ह रखा जाता था ताकि मतों की गिनती में कोई गड़बड़ी नहीं हो होने पाए। और इन मन मतपेटियों की सीलबंद कर अलग अलग मतगणना की जाती थी और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों के लिए चयन के लिए कुछ निर्वाचन क्षेत्रों को डबल सीट के रूप में चिन्हित किया गया था। ये उन्नीस सौ बावन की आप देखिए, जब हमारी आज़ादी हमें मिलती है उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो हमारे सामने बहुत सारी प्रॉब्लमें थी, लेकिन हमारे उस समय के जो भी लोग थे उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से समाधान निकाला। ठीक है, तो ये उन्नीस सौ बावन की बात हो रही है। इन क्षेत्रों में प्रत्येक मतदाता को दो वोट देने होते थे। आरक्षित सीटों के प्रत्याशियों के चुनाव चिन्ह पर गोला बनाया जाता था। जो आरक्षित सीटें थी, अनुसूचित जाति की हो या अनुसूचित जनजाति की हो, सभी राज्य की विधानसभाओं का चुनाव भी लोकसभा के साथ होता था। इसलिए कुल पंद्रह सौ, माफ करिए पैंतालीस सौ यानी कि चार हजार पांच सौ सीटों के लिए अठारह हजार से अधिक उम्मीदवार थे। यानी कि आप समझ रहे हैं कि पहले लोकसभा और विधान सभी राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव एक समय में ही होते थे, लेकिन अब आप देखिए बदल गए हैं। अब कभी हर साल आप देखते हैं किसी ना किसी राज्य में चुनाव होते रहते हैं। सत्रह दशमलव छह करोड़ मतदाता का पंजीकरण हुआ था और प्रति मतदाता खर्च साठ रुपए से आया था और तीन दशमलव आठ लाख पेपर रिम्स का उपयोग बैलेट पेपर बनाने के लिए किया गया था। तीन दशमलव नब्बे लाख स्याही के पैक का उपयोग मतदाताओं की उंगलियों पर निशान लगाने को किया गया था। मतदाता मतदान के लिए दो सात दशमलव चार बीस लाख बैलेट बॉक्स के निर्माण हेतु बयासी सौ टन स्टील लगा था, यानी कि आठ हजार दो सौ टन। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं।
और विदेशों में क्या स्थिति है, अगर हम इसकी बात करें तो कम से कम 24 देश ऐसे हैं जहां किसी प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग या फिर इस तरह की अन्य प्रणाली को अपनाया गया है। इनमें एस्टोनिया जैसे छोटे देशों ले, से लेकर सबसे पुराने लोकतंत्र अमेरिका तक शामिल है। लेकिन भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है जहां शत प्रतिशत मतदान ईवीएम के माध्यम से होने लगा है। जर्मनी जैसे कुछ देशों ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग प्रणाली अपनाई थी, बाद में मतपत्र प्रणाली पर लौट आए। किसी न किसी प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग प्रणाली अपनाने वाले देशों में Australia, Belgium, Brazil, Canada, Estonia, Finland, France, Germany, Bharat, Ireland, Italy, Kazakhstan, Lithuania, Netherland, Norway, फिलिस्तीन, रोमानिया, दक्षिण कोरिया, स्पेन, स्विट्जरलैंड, संयुक्त अरब अमीरात, ब्रिटेन, स्कॉटलैंड, वेनेजुएला ये शामिल हैं। अमेरिका 241 साल पुराना लोकतंत्र है, लेकिन वहाँ अब भी कोई समान मतदान प्रणाली नहीं है। कई राज्य मतपत्रों का इस्तेमाल करते हैं, कुछ वोटिंग मशीनों से जो आप देखते हैं ना बेल, जो आप देखते होंगे एक तरह से वीवीपीएटी की तरह एक कनेक्ट रहता है, पेपर ट्रॉल, उसका उपयोग किया जाता है वहाँ, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। एक देखिए, मुझे भी देखिए सभी का मानना है ऐसा, और यही सवाल आप देखिए कि मतदाता हो या फिर नेता हो, उन्हें झकझोरता है, उन्हें सवाल करने के लिए मजबूर कर देता है कि आप देखिए कई विद्वान कहते हैं, तकनीशियन जो तक टेक्नोलॉजी से जुड़े लोग होते हैं, कि ऐसी कोई मशीन नहीं है जिसमें छेड़छाड़ ना की जा सके। और आप देखिए कि अगर चुनाव आयोग ट्रैकिंग कर सकता है कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके कि कहाँ कौन जा रही है, तो ऐसा माना जाता है कि आप देखिए कि उससे भी बाहरी लोग भी कनेक्ट, एक तरह से कुछ भी कुछ धांधली या आप देखिए उस पर कोई इस तरह का फर्जी कर, काम कर सकते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही बातें क्या करती हैं, सवाल खड़ी करती हैं। बैलेट से चुनाव कराने के समर्थक कहते हैं कि इसमें आपत्ति क्या है। दुनिया के सभी विकसित देशों में बैलट पेपर से चुनाव होते हैं, तो क्या वे पिछड़े और तकनीकी रूप से अक्षम हैं? लेकिन बात तकनीक की नहीं है। समय के पहिए को दो दशक पहले ही तरह की तरफ घुमाने से कोई लाभ नहीं होने वाला है। आज के 18 से लेकर 20 वर्ष के अधिकांश युवा मतदाताओं ने तो बैलट पेपर देखा ही नहीं है। इसलिए जो लोग इसके समर्थक हैं और इसके विरोधी हैं, उन्हें यह समझना होगा कि सिस्टम खराब है या सिस्टम में खराबी है, दो निहायत अलग बातें हैं। यदि कोई खामी है तो भी तो सुधारात्मक सुझाव की ओर जाना चाहिए, ना कि वापस पुराने ढर्रे पर लौटना चाहिए। भारत में ईवीएम एक स्वतंत्र प्रणाली है जो किसी भी नेटवर्क से नहीं जुड़ी है और इसलिए व्यक्तिगत रूप से किसी के लिए 1.4 मिलियन मशीनों के साथ छेड़छाड़ करना असंभव है। मतदान के दौरान देश में पहले होने वाली चुनावी हिंसा, फर्जी मतदान, बूथ कैप्चरिंग आदि जैसी अन्य चुनावी संबंधी गलत फैसलों को देखते हुए ईवीएम भारत के लिए सर्वाधिक अनुकूल है। अगर इनका कहना सीधा सा मतलब ये है, देखिए आप लोग भी सुझाव दे सकते हैं जब आप लोग आंसर राइटिंग करेंगे तो आप लोग देखिए एक तरह से आप समझिए, आप लोग इसके पॉजिटिव पॉइंट लिखेंगे, नेगेटिव पॉइंट भी लिखेंगे, यानी कि इसके पक्ष में बोलेंगे कि इसमें कोई, इसमें विश्वसनीयता है, और कुछ पॉइंट देखिए आप लोग इसकी आलोचना में लिखेंगे, मतलब आप सोचिए इसके नेगेटिव पॉइंट भी लिखेंगे, और लास्ट में आप लोग अपना एक तरह से निष्कर्ष, आप अपना सुझाव दे पाएंगे।
यानी कि मान लीजिए कि अगर किसी गाड़ी में, बाइक में ही आप देखिए कोई खराबी है, तो ये नहीं कह दिया जाएगा कि बाइक को हटा दीजिए, कार को हटा दीजिए, बस को हटा दीजिए, हम लोग बैलगाड़ी से चलना शुरू कर देते हैं। उसमें सुधार कीजिए, उस गाड़ियों में क्या प्रॉब्लम है। हम लोग तकनीक, अब समय के साथ सब कुछ बदलाव होता रहना चाहिए। तो यही कहानी है ईवीएम की, बैलट पेपर की, और जो आपका मतदाता सत्यापित पेपर ऑडिट ट्रायल होता ना, वीवीपीएटी कहते हैं, इसकी कहानी भी यही है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, और बताइए कहीं और भी कमी हो तो उस पर भी हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे।